हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr. Uma shree. मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूं। उच्चाटन, आज का विषय है उच्चाटन। घर में कई तरह की स्थिति होती है जिसकी वजह से व्यक्ति काफ़ी परेशान हो जाता है और उसका उसको उच्चाटन हो जाता है। ना पूजा में मन लगता है, ना घर में रहने की इच्छा होती है। मन करता है कहीं बाहर ही चला जाए और वहाँ काफ़ी घंटे बिताकर आने के बाद घर में फिर ठीक लगता है। घर में जब भी व्यक्ति आता है तो उसका मन करता है यहाँ से कहीं चला जाए, दूर चला जाए और तरह तरह का उच्चाटन उसके मन में होता है। पूजा करने बैठता है तो बड़े बुरे विचार आने लगते हैं। जब भी कोई काम करता है तो मन में एक अज्ञात आशंका आने लग जाती है और फिर उच्चाटन होने लग जाता है। समझ में नहीं आता कि ये उच्चाटन किस वजह से हो रहा है। उच्चाटन के कई कारण होते हैं। यदि जिस जगह पे इंसान रहता है उसके जगह पे कोई गलत चीज़ किसी ने गाड़ दी है बदला लेने के लिए तो उससे भी उच्चाटन होता है। इसके अतिरिक्त यदि किसी ने कोई नज़र लगा दी है या कोई ऊपरी तांत्रिक, कोई ऊपरी बाधा आ गई है, कोई चौराहे पे पैर पड़ गया है या कोई तांत्रिक प्रयोग किसी ने किया है तो उच्चाटन हो जाता है। उच्चाटन को दूर किया जा सकता है और इसका एक जो तरीका है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। डिटेल में डिस्क्रिप्शन में दूंगी, फिर भी आप थोड़ा सा लिख लीजिए। ये आपको क्या करना है, एक पोटली बनानी है। पोटली के लिए आपको लाल रंग के कपड़े का प्रयोग करना है और जो सामग्री मैं आपको बता रही हूँ वे आपको पोटलियाँ उनकी बनानी है और फिर एक पोटली तैयार कर लेनी है। उस पोटली को पूरे घर में घुमाना है और उसके बाद भैरव जी के मंदिर में जाकर आपको इसको चढ़ा देना है। ये उपाय बहुत ही अनुभूत है क्योंकि बहुत साल पहले मुझे एक तांत्रिक मिले थे और उन्होंने ये उपाय बताया था और ये उपाय कई लोगों को बताया जिससे कि उन्हें बहुत ही लाभ मिला है। क्योंकि हम जो भी उपाय बताते हैं वो समाज के लाभ के लिए ही बताते हैं, किसी का बुरा करने के लिए हम कोई उपाय नहीं बताते हैं, ना कोई साधना बताते हैं। तो आपको अपनी परेशानी से मुक्ति के लिए ही इसका प्रयोग करना है। तो इसके लिए मैं आपको जो सामग्री बता रही हूँ उसको आप नोट कर लीजिए। आपको सवा किलो आटा लेना है। अगर आटा आप नहीं ले सकते तो आप इसकी जगह आप गेहूं भी ले सकते हैं, सवा किलो गेहूं ले सकते हैं आप। इसके अलावा फिर आपको 500 ग्राम लेने हैं चावल, 500 ग्राम आपको लेने हैं मसूर की दाल, 500 ग्राम आपको लेने हैं साबुत मूंग, 500 ग्राम लेनी है चने की दाल, 500 ग्राम साबुत चावल, टुकड़ी नहीं होनी चाहिए, साबुत वाला जो चावल होता है। 500 ग्राम आपको लेने हैं चावल, 500 ग्राम लेने हैं साबुत काले उड़द और 500 ग्राम लेने हैं आपको काले तिल। ये सारी सामग्री आपको लेनी है। और एक आपको सप्त धान्य जो होता है, सात तरह का अनाज, वो भी 500 ग्राम लेना है, अलग से उसको आपको लेना है। इसके अलावा एक छोटा सा आप कंबल भी ले लें। ये सारी चीज़ें एक सामग्री तो सब आप पोटली में रख देंगे और उसको सबको आप कंबल के ऊपर रख दीजिए। कंबल छोटा भी हो सकता है, बहुत बड़ा लेने की आवश्यकता नहीं है। पूरे घर में आप उसको घुमा दीजिए और घुमाने के बाद आप उसको घर के बाहर रख दीजिए और उसके बाद आपको किसी मंगलवार या शनिवार इसे भैरू मंदिर में जाकर चढ़ाना है और पीछे मुड़कर नहीं देखना है और घर पे आके स्नान कर लेना है। इससे आपका उच्चाटन शांत होगा। इसके अतिरिक्त आपको रविवार को सूर्य भगवान को जल भी चढ़ाना आरंभ कर देना चाहिए और सूर्य चालीसा का भी आपको जाप करना चाहिए। इससे भी उच्चाटन में समाप्त करने में आपको काफी हेल्प मिलेगी। आज का वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ। आपको ये पसंद आए तो इसे आप लाइक कीजिए और चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। इतनी दुर्लभ जानकारी आपको प्राप्त होगी जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल निःशुल्क है, इसलिए कोई टेंशन नहीं लें कि कुछ पे करना पड़ेगा, कुछ भी पे नहीं करना है। आपको सिर्फ सब्सक्राइब करना है निःशुल्क। और कमेंट्स में आके आप अपने क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं ज्योतिष संबंधी, वो भी बिल्कुल आपको निःशुल्क बताए जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।